Hey guys, welcome to the Android Guide channel and आज के इस वीडियो में मैं आपको snapdragon 8 Gen 3 को compare करने वाला हूँ Apple A17 Pro के साथ और मैं आपको बताने वाला हूँ कि इन दोनों chipset में क्या के differences and similarities है क्योंकि इन दोनों chipsets के साथ जो phone आ रहे हैं जैसे कि यहाँ पे A24 Ultra और यहाँ पे iPhone 15 Pro Max जो Apple के साथ आ रहे हैं तो इन दोनों का price जो हो लगभग same है तो उस price segment में उस flagship segment में आपको दो प्रोसेसर देखने को मिल रहे हैं तो इन दोनों प्रोसेसर का performance कैसा है उसके बारे में आपको पता चल जागा कि कौन सा chipset के साथ जो phone है वो बेटर performance देगा इस चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं बट उससे पहले अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो डालू तब आप तो नुटिफिकेशन पहुँच सके तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले बात करते है स्नैप ड्रैगन 8 जेन 3 के साथ तो इसमें आप 1 x 3.3 GHz पे Cortex X4 मिलता है 3 x 3.15 GHz पे Cortex A720 and 2 x 2.96 GHz पे Cortex A720 and 2 x 2.26 GHz पे Cortex A520 वहीं आपको Apple A17 Pro में 2 x 3.78 GHz पे Average and 4 x 2.11 GHz पे आप तो टूथ मिलता है यहाँ पे आपको जब दोनों ही में 8 कोर्स मिल जाते हैं और जो CPU frequency है वो आपको Snapdragon 8 Gen 3 में आपको 3300 MHz का मिलता है आपल का A17 Pro में आपको 3780 MHz का CPU frequency मिलता है Snapdragon 4Nm का chipset मिलता है size में and Apple में आपको 3Nm का यहाँ पे आपको GPU जाओ आपको Snapdragon 8 Gen 3 में Adreno 750 GPU मिलता है आपल के A17 Pro में आपको जाओ Apple A17 GPU मिलता है GPU frequency पे आते हैं तो Snapdragon 8 Gen 3 में आपको जाओ 770 MHz का GPU frequency मिलता है आपल के A17 Pro में आपको 1398 MHz का GPU frequency Snapdragon 8 Gen 3 में आपको LPDDR 5X का memory type मिलता है Snapdragon 8 Gen 3 में आपको 4800 MHz का memory type मिलता है आपल के A17 Pro में आपको 3200 MHz का memory frequency मिलता है यहाँ पे दोनों ही में 5G network का support मिल जाएगा Snapdragon 8 Gen 3 में आपको Wi-Fi 7 मिलता है आपल के A17 Pro में आपको Wi-Fi 6 का support मिलता है Snapdragon में आपको Bluetooth 5.4 मिलता है Apple में आपको Bluetooth 5.3 यह तो होगे कुछ internal specification अब बात करते हैं कि यहाँ पे performance कैसा है तो सबसे पहले CPU performance पे आते हैं CPU performance जो है वो आपको Snapdragon 8 Gen 3 में बेटर मिलता है in compare to Apple A17 Pro gaming performance में भी आपको Snapdragon में आपको बेटर performance मिलता है Apple A17 Pro से battery life में आपको Snapdragon 8 Gen 3 से बेटर performance एपल A17 Pro में मिलता है Nano review score पे आते हैं तो यहाँ पे आपको Snapdragon 8 Gen 3 जो है यह बेटर performance दे रहा है और यहाँ पे इन्टूट्य स्कोर पे आते हैं तो 36% का boost आपको Snapdragon 8 Gen 3 में मिलता है in compare to Apple A17 Pro जो Geekbench है इसमें आपको Apple A17 Pro में आपको 35% boost मिलता है in compare to Snapdragon 8 Gen 3 तो guys इन दोनों को compare करने के बाद जो और end result आता है वो यह है कि Snapdragon 8 Gen 3 जो हुआ बेटर performance देगा in compare to Apple का जो A17 Pro है उससे तो यहाँ पे अगर आपको एक phone पर्सेस करना है और अगर आप सोच रहे हैं कि Samsung का A24 Ultra पर्सेस करने का in compare to iPhone 15 Pro Max तो यहाँ पे आप Samsung के A24 Ultra के साथ जा सकते हैं उसमें आपको काफी बेटर performance देखने को मिलेगा अगर आपको मेरे वीडियो इंफर्मेटिव लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई फी कोशन पूछना हो तो नीचे कमेंट करें मैं एंसर जरूर दूँगा